हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना स्पेस वॉकर। तो आज का बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, तो चलिए भाई लोग शुरू करते हैं। आज बेसिकली देखो भाई, काफ़ी लोग मेरे से पूछ रहे थे कि भाई फैमिलियर वगैरह का कैसे करना है, किस तरीके से रहेगा। मैं आज सारी चीज़ें क्लियर कर दूंगा कि आपको फैमिलियर के अंदर क्या क्या करना होता है। मतलब एक तरीके से आपका पैक्ट मर्जिंग जो होता है ना, मर्जिंग पैक्ट होता है, इसका बूस्ट कैसे बढ़ाना है आपको। और साथ ही साथ काफ़ी लोग मेरे से पूछ रहे थे कि भाई एक्सपी फैमिलियर कैसे इंक्रीज़ किया जाए। तो ये दोनों तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ कि भाई आपको किस तरीके से करना होगा ये सब कुछ। सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दूंगा। वीडियो थोड़ा लेंदी होगा बट आप इसको देखना जरूर, जिससे कि आपके सारे कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाएं। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करें कि भाई ट्रू मतलब जो बूस्ट होता है, पैक्ट मर्जिंग बूस्ट होता है, ये कहाँ से मिलेगा और किस तरीके से इसको इंक्रीज किया जाए, कैसे क्या होगा, सब कुछ मैं बताऊंगा एकदम डिटेल के अंदर। सो let's start. सबसे पहले देखो, आपका जो सबसे पहला काम होता है ना, आपको पहले ये डिसाइड करना है कि आपका अकाउंट कौन सा है। अगर आपका रैली ट्रैप है तो आप पैक्ट फोर तक जा सकते हो। अगर आपका सोलो ट्रैप है, pact three is enough for you. अगर आप मतलब ये मान लो सोलो ट्रैप बना रहे हो तो पैक्ट थ्री से ऊपर बिल्कुल मत जाना। अगर आप चले गए तो ये मान के चलो आप वेस्ट ऑफ माइट कलेक्ट कर रहे हो और वो आपके लिए बहुत ही दुखदायक होगा इन फ्यूचर। तो ये चीज़ आपको याद रखनी होगी। अब बात करते हैं सोलो ट्रैप के लिए सिनेरियो अलग रहता है, रैली ट्रैप के लिए सिनेरियो अलग रहता है, हर चीज़ के लिए अलग रहता है। बट मैं अपनी तरफ से पूरा बूस्ट आपको बता देता हूँ कि हंड्रेड परसेंट तरीका क्या रहेगा बूस्ट अगर आपको चाहिए। अब जैसे मान लो कोई रैली ट्रैप है, ठीक है, सबसे पहले हम रिसर्च सेक्शन देखते हैं। अब क्या है, यहाँ पर फैमिलियर रिसर्च आपकी ऑब्वियसली मैक्स होगी। अगर आप रैली ट्रैप बना रहे हो तो आपको पैक्ट फोर खोलना ही खोलना है, जो कि एकदम मैंडेटरी चीज़ है। तो ये हो गया हमारा, मतलब यहाँ से आपको ऑब्वियसली बहुत सारा बूस्ट मिल जाएगा, एक्सपी बूस्ट, ये वो हर चीज़ मिल जाएगी। अब दूसरा तरीका अगर मैं बात करूं कि आपको और कहां से मिलेगा पैक्ट मर्जिंग का बूस्ट। अब जैसे मान लो मेरा ये जो सिर्फ मैं तीन गियर लगाता हूं, ठीक है, अभी मेरे को स्पीड कितनी मिल रही है एक सेकंड में दिखा देता हूं आपको। ये देखिए मेरी स्पीड है अप्रॉक्सीमेटली 108%, जो कि अभी मैंने कोई भी मतलब चीज़ें नहीं लगा रखी, सिर्फ गियर लगा रखा है, वो भी नॉर्मल सा। अब बात करते हैं, ये देखो ये जो बिल्डिंग्स है ना आपकी स्प्रिंग, स्प्रिंग आपको सारे के सारे स्प्रिंग बनाने। कॉम्पोजिशन बताऊं क्या रहेगा, सिर्फ एक ये रहेगा आपका मिस्टिक स्पायरेट, ये मिस्टिक स्पायर रहेगा, एंड एक आपका जिम रहेगा, बाकी सारे के सारे स्प्रिंग रहेंगे, जिससे, और ये भी लेवल 25 के रहेंगे। रीजन देखो, सोलो ट्रैप हो चाहे रैली ट्रैप हो, आप स्प्रिंग 25 लेवल करोगे ही करोगे, जो मैंडेटरी चीज़ है, जिससे कि आपको सबसे ज़्यादा बूस्ट मिले। अब देखो बूस्ट कितना मिलता है। अब जैसे मान लो आपने स्प्रिंग सारे मैक्स आउट कर दिए ना, ये देखो 20% ईच स्प्रिंग से अगर बूस्ट मिलता है तो आपको कितना बूस्ट मिल जाएगा, एक दो तीन चार, मतलब तीन ये हो गए, ओके तीन ये हो गए और दो ये हो गए, तीन और दो पाँच, मतलब पाँच और एक छः, छः आप बिल्डिंग्स बना सकते हो जो कि स्प्रिंग के लिए यूज हो सकती है। और यहाँ से आपको कंबाइन मतलब जो स्टैट्स होंगे वो कितने मिल जाएंगे, 120% प्लस आपका गियर, अगर आप सारा मिथिक गियर लगा सकते हो ना तो बेस्ट है। अगर आप गोल्ड भी लगा देते हो ना गियर तो भी बहुत अच्छा रहेगा। तो ये हो गया हमारा गियर प्लस स्प्रिंग, ये हो गया हमारा दूसरा तरीका। आपको यही तरीका जो मतलब इसके बियॉन्ड कोई तरीका नहीं है, यही दो तरीके हैं जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव हैं और यही वर्क करते हैं। और सबसे पहली चीज़ एक बात समझाना चाहूँगा, किसी भी प्लेयर को ना सबसे पहला काम यही होता है कि आपको पैक्ट मर्ज करना है। रीज़न, सबसे पहला काम होता है आपको एल्डर स्टेज लानी है हर एक हीरोज की, जो भी मतलब इंपॉर्टेंट है। अब ये देखो मेरा ही देखो एक्वेरियस के कितने मेडल रह गए? सिर्फ 18 मेडल बाकी हैं, जबकि मेरे 80 मेडल होने वाले हैं। और अभी टाइमिंग अगर मैं बताऊँ ना तो जबकि ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ मेरे किंगडम को स्टार्ट हुए, 99 डेज हुए हैं ओवरऑल। चार दिन तो मैंने पुराने किंगडम में बिताए थे, फिर मैंने उसको ट्रांसफर किया था न्यू किंगडम में, जो मैंने ट्रिक बताई थी उसके अकॉर्डिंग। अब जाकर के मतलब मेरा नब्बे दिन में ऑलमोस्ट मान के चलो एक्वेरियस मेरा पूरा अनलॉक हो गया है, मेरा गियर सेट वगैरह मिथिको मतलब पर्पल हो चुका है सिक्सटी लेवल का, नॉर्मल गियर सेट भी ये देख सकते हो गोल्ड हो चुका है ऑलमोस्ट। मतलब एक गियर से मेरे को कितना मिल रहा है, सोलह छः तीन, मतलब ओवरऑल कंसेप्ट देखा जाए तो काफ़ी अच्छा मेरे को स्टैट्स मिल रहा है यहाँ से। सो, मेरा 90 डेज में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस हो चुकी है। इवन टी फोर खोलने की मतलब एंड पे आ चुका हूँ। जेम्स देख सकते हो तीन सौ साढ़े तीन सौ पड़े हुए हैं। मटीरियल मेरे पास ऑलमोस्ट मतलब हर एक का पाँच पाँच हज़ार से छः छः हज़ार पड़ा हुआ है। तो ये हो गया तरीका दूसरा, आपको मतलब स्प्रिंग बनाने होंगे और मिस्टिक फायर एक रहेगा और जिम एक रहेगा, बाकी ये कंपोजिशन मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं जिम बूस्ट कैसे मिलेगा। देखो जिम बूस्ट के लिए दो तरीके होते हैं। जिम बूस्ट या तो आप देखो हीरोज वगैरह सारे गोल्ड कर दो तो आपको यहाँ से एक्सपी मिलेगी एक्स्ट्रा वाली बहुत सारी, जो कि मतलब एक सोलो ट्रैप के केस में अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही बेकार चीज़ होगी, बट हाँ रैली ट्रैप के केस में आप फिर भी एक पल को मतलब एक्सपी बढ़ा सकते हो। अब जैसे मान लो मेरे यहाँ पर मैंने हीरो सिलेक्ट किया, ये देखो मेरे को सात सौ चौवालीस एक्सपी मिल रही है और गियर के साथ थोड़ी और एक्स्ट्रा हो जाती है, बट अगर मैं सारे हीरोज गोल्ड करके अगर यूज़ करूँगा तो ऑब्वियसली वो और ज़्यादा हो जाएगा। तो ये चीज़ रहेगी, अगर आप मान लो ऐसे कुछ भी करते हो तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि भाई आप फालतू का माइट गेन मत करना। सोलो ट्रैप के केस में तो खासकर, रैली ट्रैप में फिर भी कंसेशन मिल जाता है सत्तर अस्सी मिलियन का। तो सोलो ट्रैप के लिए तो ये कहूँगा पांच हीरोज हैं उन्हीं को यूज़ करके एक्सपी गेन करो। बाकी आप या तो यहाँ से ये कर सकते हो, मतलब आपके जितने भी मतलब गियर सेट है ये ट्राई करो। आप यहाँ पर देखो गियर सेट पे भी बात कर लेंगे, अब जब हो ही रही है बात तो पूरी कंप्लीट कर दूंगा इसी वीडियो में। तो ये हो गया दूसरा तरीका। आपको मतलब यहाँ पर क्या करना होगा, सारा का सारा मतलब हीरोज गोल्ड कर सकते हो, then इससे भी आपको एक्सपी का बूस्ट मिलता है। अब बात करते हैं गियर सेट की। अब मान लो अगर आप फैमिलियर गियर सेट बना रहे हो तो पहला एक्सेसरीज में मिस्टिक बॉक्सेस रहते हैं। मिस्टिक बॉक्स आपके लिए सबसे बेस्ट चीज़ है, आप इसको गोल्ड बहुत ईजिली कर सकते हो, ये गैदरिंग के थ्रू होता है, तो आप इसको गोल्ड करके ये यूज़ करो। आपको यहाँ पर से ये देखो ट्रेनिंग एक्सपी बूस्ट वगैरह सब कुछ मिलता है यहाँ से। तो ये रहेगा आपका मेन मतलब बॉक्स वो एक्सेसरीज में। ऑफ हैंड में अगर मैं बात करूँ तो फैमिलियर के लिए एक सेकंड रुको, यहीं से एक सेकंड कहाँ गया, वन सेकंड भाई लोग, वन सेकंड, ये रहा। ओके ये देखो ऑफ हैंड में ये रहेगा आपका, ऑफ हैंड में आपका ये रहेगा blight vial, and main hand में आपका दूसरा से दूसरी चीज़ रहेगी वो है पैक्ट मर्जिंग के लिए ये रहेगा बॉन्ड स्टेफ, एंड लेग के पीस में एंसेस्ट्रल जो सब, सबसे कॉमन है, मेरा भी जो गियर सेट है उसमें लगा हुआ है, और आर्मर में भी स्पायरेट रहेगा, मेंटल और एक्यूएस्ट मास्क रहेगा। तो ये सारी चीज़ें रखनी है आपको। गियर सेट मैंने पूरा बता दिया, किस तरीके से आपको बूस्ट मिल सकता है वो बता दिया। इसके बियॉन्ड कोई तरीका नहीं है भाई, सबसे बेस्ट तरीके यही है।
बिल्डिंग्स बनाइए, बाकी जिम में यही सजेस्ट करूँगा, जिम देखो एक ही बनाओ, इनफ है। आपको जब तक पूरे मेडल्स कलेक्ट होंगे ना तो आपका फैमिलियर उतने दिन में अपग्रेड हो जाएगा। सो ये मान के चलो, अगर आप सोच रहे हो ना कि फटाफट में मतलब मेडल्स वगैरह मेरे को मिल जाएंगे बहुत ज़्यादा, तो भाई मेडल्स सबसे पहला प्रायोरिटी है। Then उसके बाद आप उसकी एक्सपी पे ध्यान दो, क्योंकि एक्सपी ऑब्वियसली एक दिन में गेन नहीं होती। एक्सपी के लिए आप पे बहुत टाइम है, मेडल्स में भी बहुत टाइम है, तो धीरे धीरे करते रहो। एक दिन में अगर सोच रहे हो तो फिर तो बहुत हैवी पी टू पी होना पड़ेगा, बट यही सबसे अच्छे तरीके हैं। तो भाई अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो सबके साथ शेयर जरूर करना, और फालतू का माइट कभी गेन मत करना। रैली ट्रैप, सोलो ट्रैप सभी के लिए बता रहा हूँ। तो भाइयों thank you so much, thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत भाइयों।